वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों यहाँ पर जो आप देख रहे हो ये ये study for civil services का पेड पीडीएफ है जिसके आपको वीडियोस यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। ये Uttar Pradesh special current affairs है, यानी कि यूपी स्पेसिफिक जो भी करंट अफेयर्स है वो सब कुछ इसके अंदर कवर अप हो जाएगा। जनवरी 2023 से लेके दिसंबर 2023 तक का हम लोग स्टार्ट करेंगे दिसंबर 2023 से जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है वहाँ से, ठीक है। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। आइए शुरू करें। सो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन ऐसे हैं जो कि सही हैं। पहला यहाँ पर स्टेटमेंट है कि हाल ही में सुहाग नगरी फिरोजाबाद का नाम चंद्रनगर करने का प्रस्ताव नगर निगम कार्यकारिणी की बैठक में पास हो गया। दूसरा है फिरोजाबाद यमुना नदी के किनारे स्थित है। सो ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। तो आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन सी। यहाँ पर एक पॉइंट और याद रखना है कि हम फिरोजाबाद की बात कर रहे हैं तो फिरोजाबाद क्या है, इसको सुहाग नगरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और कौन सी रिवर के किनारे है ये? यमुना रिवर के किनारे है। आगे मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि हाल ही में Uttar Pradesh के किस जिले में एक अभियान में 10 वर्षीय छात्रा वैष्णवी मिश्रा इनको ट्रैफिक इंस्पेक्टर बनाया गया। सो ये कहाँ की हैं? ये है गोंडा की। नाम क्या है? वैष्णवी मिश्रा, जिनको ट्रैफिक इंस्पेक्टर बनाया गया। एक अभियान चलाया गया था और उसके तहत ये जो है ट्रैफिक इंस्पेक्टर बनी। 10 साल की है मात्र। नाम है वैष्णवी मिश्रा। कहाँ से बिलोंग करती हैं? गोंडा से। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि Uttar Pradesh अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण विधेयक 2023 इसके बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं। पहला है 9 दिसंबर 2023 को Uttar Pradesh अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण विधेयक 2023 को विधानमंडल से पारित कराए जाने से संबंधित प्रस्ताव को अनुमोदित किया गया। दूसरा है इस विधेयक को Uttar Pradesh अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के गठन हेतु अनुमोदित किया गया है। सो ये दोनों ही यहाँ पर स्टेटमेंट करेक्ट है। मतलब ये जो विधेयक है इसके तहत क्या होगा, Uttar Pradesh अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण इसका गठन किया जाएगा, ठीक है। सो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको याद रखना है। सो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं। इसके बारे में यहाँ पर देखें तो Uttar Pradesh अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण विधेयक 2023 में प्राधिकरण के सक्षमतापूर्वक एवं निर्बाध संचालन हेतु उनकी शक्तियां एवं कार्य, निधि का गठन, परिसंपत्तियों एवं देनदारियों का स्थानांतरण, इसके अलावा शुल्कों और प्रभारों का उद्धरण और संग्रहण एवं बजट संबंधी उपबंधों का समुचित प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
सो अगले क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया है 25 दिसंबर 2023 को Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किन दो शहरों के बीच पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत की? तो ये क्या है आपका आगरा से मथुरा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और पूरी पॉसिबिलिटी है आपको एग्जामिनेशन में ये देखने को मिले समीक्षा अधिकारी के। क्या कुछ इसके बारे में है उसको भी यहाँ पर देखते हैं। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगरा में राज्य की पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सेवा इसकी शुरुआत की। इसके तहत आगरा जिला के जो बटेश्वर है वहाँ से मथुरा जिले के गोवर्धन के बीच जो उड़ान है वो संचालित की जाएंगी, ठीक है। साथ ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने आगरा और मथुरा के बीच हॉट एयर बैलून सेवा इसकी भी शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं। पहला स्टेटमेंट है 23 जनवरी 2023 को Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुरादाबाद के बिलारी में पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती पर उनकी इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण उन्होंने किया, ठीक है। सो कहाँ पर किया ये आपको याद रखना है, मुरादाबाद के बिलारी में किया, ठीक है। किसने किया इसका अनावरण? योगी आदित्यनाथ ने। किसकी प्रतिमा थी? चौधरी चरण सिंह की। गोरखपुर यूपी के institute of technology and management के छात्र अविनाश वरुण, इन्होंने जानवरों से फसलों की सुरक्षा के लिए green land mine alarm device इसको बनाया है। सो आपसे एग्जामिनेशन में ये एक अलग से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये फसलों की जो सुरक्षा है जानवरों से, इसके लिए जो green land mine alarm device इसको जो बनाया है वो किसने बनाया? तो वो बनाया अविनाश वरुण ने, ठीक है। कौन से इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हैं? Institute of technology and management. यहाँ पर बात करी गई है कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है, बट पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा भी यहाँ पर सही है, तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें यहाँ पर पूछा गया है आईएएस दुर्गा शंकर मिश्रा जो Uttar Pradesh के मुख्य सचिव हैं, हाल ही में उनके
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग Uttar Pradesh पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
सेवा विस्तार में कितने समय की वृद्धि की गई है? तो छः माह का सेवा विस्तार इनको दिया गया है। इनका नाम क्या है? दुर्गा शंकर मिश्रा, जो कि Uttar Pradesh के मुख्य सचिव हैं, यानी कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 18 दिसंबर 2023 को Uttar Pradesh के वाराणसी के उमराहा में स्वर्वेद महामंदिर इसका उद्घाटन किसने किया? तो नरेंद्र मोदी, जो कि हमारे प्रधानमंत्री हैं, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। कहाँ पर लोकेटेड है? उमराहा, वाराणसी में। सो स्वर्वेद मंदिर ये जो है इसका निर्माण विहंगम योग संस्थान के प्रेरणता संत सदाफल महाराज जी की ओर से कराया गया है। तो ये नाम भी याद रखना है। संत का नाम क्या है? सदाफल महाराज। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। पहला स्टेटमेंट है Uttar Pradesh के अयोध्या रेलवे जंक्शन का नाम बदलकर अयोध्या धाम जंक्शन कर दिया गया है। ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा है Uttar Pradesh सरकार ने अयोध्या के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम कर दिया है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर कैसे हैं हमारे? करेक्ट हैं। सो आंसर क्या आएगा हमारा? एक और दो दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि दिसंबर 2023 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार Uttar Pradesh पंजीकृत निवेशकों की संख्या के मामले में किस राज्य से आगे निकल चुका है? तो वो है आपका गुजरात। ठीक है, गुजरात में जितने पंजीकृत निवेशक हैं उससे ज़्यादा अब Uttar Pradesh में हैं। सो इसके बारे में क्या कुछ इंपॉर्टेंट है, लेट्स सी. इसमें यहाँ पर बताया गया है कि Uttar Pradesh पंजीकृत निवेशकों की संख्या के मामले में गुजरात से आगे निकल गया है, जो भारत के इक्विटी परिदृश्य में एक महत्वपूर्ण बदलाव का प्रतीक है। सर्वाधिक पंजीकृत निवेशकों की संख्या के मामले में महाराष्ट्र, Uttar Pradesh और फिर गुजरात है। सो यहाँ पर यह भी याद रखना है, सेकंड प्लेस पर Uttar Pradesh आ गया है और गुजरात को पीछे छोड़ दिया, सिर्फ महाराष्ट्र हमसे आगे है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अयोध्या धाम जंक्शन के संबंध में यहाँ पर ये स्टेटमेंट दे रखे हैं और आपसे पूछा गया है कि कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। पहला स्टेटमेंट है कि 30 दिसंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामनगरी अयोध्या में पुनर्विकसित रेलवे स्टेशन अयोध्या धाम का उद्घाटन किया और दो नई अमृत भारत व छह नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई। तो इसमें दो नई अमृत भारत और छह नई वंदे भारत ट्रेन हैं जिनको यहाँ पर हरी झंडी दिखाई गई। दूसरा स्टेटमेंट है Ayodhya Dham junction railway station 240 crore रुपए से अधिक की लागत में विकसित किया गया है। वहीं तीसरा स्टेटमेंट है Ayodhya Dham junction railway station को ग्रीन स्टेशन बिल्डिंग के लिए आईजीबीसी यानी कि इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल प्रमाणन प्राप्त हुआ है। सो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट और तीसरा स्टेटमेंट तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं। सो आंसर यहाँ पर हमारा क्या आएगा, एक, दो और तीन, तीनों। ठीक है, अब क्या कुछ है इसके बारे में, लेट्स सी. 30 दिसंबर 2023 को नरेंद्र मोदी Uttar Pradesh के अयोध्या में देश की पहली अमृत भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर इन्होंने रवाना किया। ये जो ट्रेन है ये रामनगरी को माता सीता की जन्मस्थली सीतामढ़ी बिहार से जोड़ेगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में 15,700 करोड़ रुपए से अधिक की लागत की 45 विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी इसमें किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है 18 दिसंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Uttar Pradesh के बनारस में दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस को वर्चुअली हरी झंडी दिखाकर देश सेवा में समर्पित किया। ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है ये कहाँ से कहाँ तक चलेगी? तो ये आपकी बनारस से नई दिल्ली की ओर चलेगी। सो ये 5 फरवरी 2019 को भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन के बारे में है कि ये जो है इसको रवाना किया गया था कब? 5 फरवरी 2019 को, जो कि भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है गलत स्टेटमेंट कौन सा है। पहला स्टेटमेंट है चिकित्सा विज्ञान संस्थान बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में किडनी ट्रांसप्लांट के लिए ओपीडी की शुरुआत की जाएगी, ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा है 25 दिसंबर 2023 को पंडित मदन मोहन मालवीय की एक जयंती के अवसर पर नरेंद्र मोदी ने एक कार्यक्रम में पंडित मदन मोहन मालवीय की संकलित रचनाओं के 11 खंडों की प्रथम श्रृंखला का विमोचन किया। सो ये स्टेटमेंट भी सही है। सो यहाँ पर हमारा पहला और दूसरा दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर हमारे सही हैं। पूछा गया है गलत कौन सा है, तो इसमें से कोई भी गलत नहीं है, तो आंसर क्या होगा? Option D. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से Uttar Pradesh के किस शहर में स्विट्जरलैंड की तर्ज पर मनोरथा नाम की एक नई गौशाला बनाई गई या फिर बनाई जाएगी? तो वो है आपकी लखनऊ में। कहाँ पर बनाई जाएगी? लखनऊ में। ये स्विट्ज़रलैंड की तर्ज पर होगा। मनोरथा नाम की एक नई गौशाला जो है इसको बनाया जाएगा। सो लखनऊ के महापौर हैं, उनके अनुसार ये बताया गया कि Uttar Pradesh सरकार की गौ पर्यटन नीति के तहत लखनऊ के उत्तर धौना गांव में बास बत्तीस दशमलव तिरसठ करोड़ रुपए की लागत से 10 हेक्टेयर भूमि पर गौशाला का निर्माण करवाया जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है दिसंबर 2023 में Uttar Pradesh देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया है। भारत में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला पहला राज्य कौन सा है? तो वो है आपका महाराष्ट्र। ये हिंदुस्तान का जो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य है। सो अगर हम देखें देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाले टॉप फाइव जो राज्य हैं, इसमें महाराष्ट्र आता है नंबर वन पर, Uttar Pradesh सेकंड प्लेस पर, तमिलनाडु थर्ड पर, गुजरात फोर्थ पर और पश्चिम बंगाल फिफ्थ पर। ठीक है, इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर बात हो रही है कि 19 दिसंबर 2023 को Uttar Pradesh की कैबिनेट बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के कितने जनपदों में साइबर क्राइम थाने स्थापित करने की मंजूरी दी? तो 57 ऐसे थाने हैं जहाँ पर साइबर क्राइम सेल जो है इसको स्थापित किया जाएगा या फिर साइबर क्राइम थाने जो हैं उनको स्थापित किया जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन है, नई स्टार वर्गीकरण प्रणाली के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला है, दिसंबर 2023 में Uttar Pradesh पर्यटन विभाग ने प्रदेश के ऑपरेशनल होटलों और रिजॉर्ट्स के स्टार वर्गीकरण की मंजूरी के लिए नई स्टार वर्गीकरण प्रणाली को शुरू किया, सही बात है। दूसरा है, यह प्रणाली राज्य में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई है। सो ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर हमारे करेक्ट हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जिसमें पूछा गया है कि Uttar Pradesh में मछली पालन को बढ़ावा देने के लिए एशिया का दूसरा बड़ा फिश मार्केट ये कहाँ बनाया जाएगा? सो ये बनाया जाएगा कहाँ पर? मुरादाबाद में। सो इसमें देखते हैं क्या कुछ है। एशिया का जो पहला आधुनिक फिश मार्केट है वो Uttar Pradesh के चंदौली ज़िले में बनाया गया था और दूसरा कहाँ पर बनाया जाएगा अब? ये बनेगा आ, मतलब एशिया का जो दूसरा सबसे बड़ा है वो बनेगा आपका मुरादाबाद में। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 31 दिसंबर 2023 को Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जनपद गोरखपुर में कितने हेल्थ एटीएम इनका लोकार्पण किया? तो टोटल कितने हैं? 19, 19 हेल्थ एटीएम इनका लोकार्पण किया योगी आदित्यनाथ ने। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, नवंबर 2023 की जारी रैंकिंग के अनुसार सरकारी योजनाओं को लागू करने में निम्नलिखित में से किस जिले ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? अब ये अंबेडकर नगर है, ये मुजफ्फरनगर है, ये गोरखपुर है या फिर ए और बी दोनों। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? अंबेडकर नगर और मुजफ्फरनगर, इन दोनों ने जो है सरकारी योजनाओं को लागू करने के श्रेणी में ज़िले में, मतलब ये जिलों की पूरी रैंकिंग बनाई गई, उसमें शीर्ष स्थान इन्होंने हासिल किया है। इसके बाद यहाँ पर देखें, सो नवंबर 2023 की रैंकिंग में अंबेडकर नगर और मुजफ्फरनगर जिलों को सतहत्तर दशमलव दो प्रतिशत अंकों के साथ पहले स्थान पर रखा गया है। वहीं छिहत्तर दशमलव छः प्रतिशत अंक हासिल करने के मामले में एटा जो है वो तीसरे स्थान पर आया है। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि कौन से कथन सही हैं। पहला है, दिसंबर 2023 में आईआईटी कानपुर के अर्थ साइंस विभाग के पीएचडी छात्र हर्षद श्रीवास्तव, इनकी रिसर्च में अंडमान और निकोबार से एक सौ उनतालीस किलोमीटर दूर नारकोंडम द्वीप के पास तेल और गैस के संकेत प्राप्त हुए हैं। दिसंबर 2023 में दिल्ली के बीकानेर हाउस में आयोजित छठे टॉफ्ट वन्यजीव पर्यटन पुरस्कारों में पर्यावरण और वन्यजीव में उत्कृष्ट कार्य के लिए Uttar Pradesh को तीन पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। सो ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर हमारे करेक्ट हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, और इसमें यह भी देख लेते हैं कि Uttar Pradesh को पीलीभीत टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म पोटेंशियल के लिए कैलाश सांखला पुरस्कार जो है वो दिया गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर दिसंबर 2023 में नमो घाट इसका उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये कहाँ पर हुआ? बनारस में। अब ये जो नमो घाट है ये देश में जल, थल और नभ परिवहन की सेवा देने वाला देश का पहला घाट होगा। इसके बाद आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कोठारी बंधुओं की स्मृति में बनने वाले एक बड़े शौर्य भवन यानी धर्मशाला, इसका शिलान्यास कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया? गोंडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि 23 वर्षीय स्काई डाइविंग अनामिका शर्मा, इनका नाम जरूर याद रखिएगा, इन्होंने तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर भगवान श्री राम का ध्वज लहराकर इतिहास रच दिया। अनामिका शर्मा Uttar Pradesh के किस शहर की निवासी हैं? तो ये हैं आपकी प्रयागराज की निवासी और इन्होंने तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर भगवान श्री राम का ध्वज जो है उसको लहराया। सो प्रयागराज की स्काई डाइविंग कर, करने वाली ये जो अनामिका शर्मा है, इन्होंने तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर श्री राम भगवान का जो है ध्वज उसको लहराकर इतिहास रच दिया और अनामिका का यह कारनामा बैंकॉक में स्काई डाइविंग के दौरान किया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 दिसंबर 2023 को Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इन्होंने अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त क्रूज लेक क्वीन इसका लोकार्पण किया कहाँ पर? गोरखपुर में। ये यहाँ पर याद रखना है आपको। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया है कि दिसंबर 2023 में Uttar Pradesh की स्मिता श्रीवास्तव इन्होंने विश्व में सबसे लंबे बालों का Guinness book of world record ये दर्ज किया है और स्मिता जो हैं ये कहाँ की निवासी हैं? प्रयागराज की। 236.22 सेंटीमीटर यानी कि तकरीबन 7 फीट 9 इंच लंबे बालों के साथ भारत के Uttar Pradesh की 46 वर्षीय स्मिता श्रीवास्तव ने जीवित व्यक्ति के सबसे लंबे बालों का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर इनको याद रखें। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इसमें यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि Uttar Pradesh में ऑनलाइन शिक्षण प्रशिक्षण के तहत कितने सरकारी कॉलेजों में छात्रों को ई बुक्स और ई लाइब्रेरी की सुविधा प्रदान की जाएगी, तो वो कितने हैं आपके? बानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसमें यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार देश में कौन सा राज्य दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया है? सो वो है आपका Uttar Pradesh. इसको अभी हमने देखा भी था। नंबर वन पे कौन सा है? महाराष्ट्र। नंबर तीन पे तमिलनाडु, नंबर दो पे Uttar Pradesh और नंबर पाँच पे आपका वेस्ट बंगाल।
सो दोस्तों, इसी के साथ आज का जो ये हमारा सेशन था क्विज़ वाला, ये यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसमें हमने दिसंबर मंथ के जितने भी Uttar Pradesh के करंट अफेयर्स हो सकते थे एमसीक्यू की फॉर्म में, उन सबको कवर अप किया है, ठीक है। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। ऐसे ही सेशंस को ज्वाइन करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस करिए। So thanks for watching, have a nice day, bye bye.